अस्सलाम दोस्तों, मेरा नाम है Fahad, welcome to my YouTube channel Healthyummati. क्या आप अपने दुबलेपन से परेशान हैं? आपका वेट नहीं बढ़ता है या आपको कम बदन में हमेशा कमज़ोरी फील होती है, आपको आपकी हड्डियों में कमज़ोरी महसूस होती है? तो दोस्तों मैं आपको आज ऐसा एक नुस्खा बताने वाला हूँ, तो मेरे साथ वीडियो के एंड तक के बने रहिए। तो दोस्तों आज मैं जो आपको नुस्खा बताने वाला हूँ वो बहुत ही ईजी और आसानी से आप इसको यूज़ कर सकते हैं और इसके ज़्यादा कोई साइड इफ़ेक्ट और नुकसान नहीं होते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे पहले आपको खजूर लेना है। जी हाँ बिल्कुल खजूर, खजूर के साथ आपको खीरा लेना है। बिल्कुल सही सुना दोस्तों आपने, खजूर के साथ खीरा लेना है, क्योंकि आप खुद जानते हैं खजूर खुद तरह का विटामिन, मिनरल्स, पोटेशियम, जिंक और बहुत सारे ऐसे विटामिन और मिनरल्स आपको मिलेंगे जो आपको किसी भी फ्रूट में नहीं मिलते। सिर्फ आपको खजूर खाने से इतने फ़ायदे हासिल हो सकते हैं दोस्तों। तो सोचिए इसके साथ अगर आप खीरा भी ऐड कर देंगे, जो इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है दोस्तों, खजूर जैसे आप सब जानते हैं खजूर की तासीर जो होती है वो गर्म थोड़ी होती है और जो खीरे की तासीर होती है, खीरे का जो इफेक्ट होता है वो थोड़ा ठंडा होता है। और इन दोनों को यूज़ करने से आप एक balance deit में इसको यूज़ कर सकते हैं, एक बैलेंस चीज़ को आप कंज्यूम कर सकते हैं। तो दोस्तों इन दोनों चीज़ों को यूज़ करने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और इसमें क्या-क्या चीज़ें मौजूद होती हैं जिनसे हमारी बॉडी, बॉडी को इम्प्रूवमेंट करने में मदद मिलती है और हमारे, हमें और कौन-कौन से फ़ायदे मिलते हैं, चलिए वो भी देख लेते हैं। दोस्तों जैसे कि आप सब जानते हैं खजूर कि ड्राई फ्रूट में हम इसको यूज़ करते हैं और हम अपनी सादी ज़िंदगी में भी जो, जो लोग यूज़ करते हैं इसका, इसकी अहमियत और इसकी ये फ़ायदे लोग जानते हैं, उन वो हमेशा इसको अपनी डाइट में ऐड रखते हैं और ये कितने फ़ायदा, कितनी चीज़ों में आपको हेल्प करता है आपकी हेल्थ को इम्प्रूव करने में। इसके अलावा आपकी बहुत सारी बीमारियों में भी आपकी बहुत मदद करता है। जैसे कि आप सब जानते हैं, अगर आपको और डिटेल में वीडियो चाहिए तो गाइस मेरी एक वीडियो और है, मैं आपको लिंक में दे दूंगा, यहाँ पे एक लिंक आ रही होगी, मैं आपको वो लिंक दे दूंगा, आप उसमें भी जाके चेक कर सकते हैं कि खजूर के क्या-क्या फ़ायदे हैं, खजूर को कैसे खाना है और खजूर को कितनी क्वान्टिटी में खाना है। तो दोस्तों जैसे कि मैं बता रहा था कि आपको खजूर के साथ खीरा लेना है, खजूर और खीरे को साथ में आपको खाना है। सबसे पहले आपको जानते हैं कि खजूर में बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, mineral, vitamin and zinc, potassium, protein, carbs, ऐसे बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो हमारी हेल्थ, हेल्थ के, हेल्थ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं। आपको खीरा, खीरा भी खाना है। खीरे में आप सब जैसे जानते हैं खीरे में बहुत सारी विटामिन्स, मिनरल्स एंड बहुत सारी एंटी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जैसे कि B one, B two, B three, B four, B six और फ्लोटा, ये से ये इसका ये सब चीज़ें आपको, ये विटामिन्स आपको कैंसर से बचने में बहुत मदद करते हैं। इसके अलावा इसमें विटामिन सी होता है। विटामिन सी से भी हमें बहुत सारी चीज़ों में इम्प्रूव करने में बहुत हेल्प होती है। जैसे कि अगर आपको आपको इनर साइड पे आपके इनर ऑर्गन में कोई डैमेज हो गया है या कोई ज़ख़म हो गया है, अंदर ऐसी कोई भी प्रॉब्लम हो गई है, तो ये आपके ज़ख़म को भरने में बहुत तेज़ी से हील करने में मदद करता है। इसके अलावा आपको इसमें पोटेशियम, जिंक और कैल्शियम ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे आपके, आपकी बॉडी को और आपकी बदन की हड्डियों को मजबूत करने में और उनकी हेल्थ को बढ़ाने, दाने हैं या झाइयाँ आ गई हैं, डार्क सर्कल्स है या आपकी फेस पे कहीं एक्मे हो गया है तो उसमें भी खीरे का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ये बहुत हाइड्रे, हाइड्रेशन इसके अंदर होता है। इसमें खीरे में बहुत क्वांटिटी में पानी भी होता है, इसमें विटामिन्स और मिनरल्स भी बहुत सारे होते हैं, जिसकी वजह से ये आपकी ये स्किन को ग्लो करने में बहुत मदद करता है। और इसमें एंटीऑक्सीडेंट बॉडीज़ भी होती हैं जो आपकी बॉडी को बहुत चुस्त और तंदुरुस्त रखने में मदद करती है। आप हमेशा एनर्जेटिक फील करें, आपको कभी वीकनेस नहीं फील होगी। इसके अलावा अगर आप, आप हमेशा लो फील करते हैं, आपकी एनर्जी हमेशा बूस्टअप रहेगी। इसके अलावा अगर आपको आंखों से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम है तो ये आंखों में के लिए भी बहुत इफेक्टिव है। काले घेरे अगर हो जाते हैं, डार्क सर्कल्स आंखों के नीचे हो जाते हैं, तो आप उसमें भी इसको यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत तेज़ी से असर करता है। हम में से बहुत सारे लोग हैं जिनकी डाइट में हमेशा kheera, kakdi, सलाद, सैलेड जो होता है हम हमेशा यूज़ करते हैं, लेकिन खीरे के अंदरूनी चीज़ें तो हम ज़रूर यूज़ करते हैं और हम में से बहुत सारे लोग उसका जो पील होता है, जो उसका छिलका होता है, हमेशा निकाल के फेंक देते हैं। तो दोस्तों जो छिलका होता है, जो पील होता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप उसके पील को निकाल कर, उस पील को निकाल कर उसका अगर आप जूस बना के पियेंगे तो अगर जिनको डायबिटीज़ रहती है, जो इंसुलिन भी लेते हैं, तो उनको भी, उनकी डायबिटीज़ को भी कंट्रोल करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगी। और इसके अलावा अगर आपको ऐसे ही खाना है, आप इसको ऐसे भी यूज़ कर सकते हो, उसका जूस बना सकते हैं, उसको श्रेड करके खा सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे तरीके हैं, अगर आपको खाना है आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे खीरे के कैसी कैसी आप डिशेस बना सकते हैं। तो गाइस इसको ज़रूर यूज़ करें, इन दोनों चीज़ों को ज़रूर यूज़ करें। और इसको कैसे यूज़ करना है मैं भी बता देता हूँ। अगर आपको 500 ग्राम, अगर आपको बेस्ट टू बेस्ट क्वान्टिटी खानी है खीरे की, तो आप 250 से 500 ग्राम तक kheera खा सकते हैं और 3 से 4 खजूर खा सकते हैं। लेकिन दोस्तों इन दोनों चीज़ों को आपको साथ में खाना है। अगर आपका वज़न बढ़ता नहीं है तो ये आपके वज़न को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। इसके अलावा अगर आपके जैसे मैं आपको बताया था बदन में कमज़ोरी रहती है, आपकी नसों में कुछ प्रॉब्लम है, जैसे किसी की नसें ब्लॉक हो जाती है या आप, आपका खून का दौरान बराबर आपकी बॉडी में सर्कुलेट नहीं हो पाता है, या आपके हार्ट के लिए भी बहुत अच्छा है। इसके साथ साथ आपके, आपके पेट के लिए भी बहुत अच्छा है, क्योंकि आप सब जानते हैं ये ये इसमें जो फाइबर्स होते हैं, फाइबर है, विटामिन है, मिनरल्स है, हमारे डाइजेशन सिस्टम को भी इम्प्रूव करने में मदद करते हैं। और अगर आपको कॉन्स्टिपेशन का इशू है तो कॉन्स्टिपेशन में भी बहुत तेज़ी से आपको इससे छुटकारा पाने में मदद करेंगे। कॉन्स्टिपेशन आप सब जानते हैं कितना कितना प्रॉब्लम होता है कॉन्स्टिपेशन में, जिन लोग उनको होता है वो हमेशा जानते हैं कितनी बड़ी दिक्कत है उनके लिए। तो दोस्तों इस चीज़ को ज़रूर यूज़ करें, इन दोनों चीज़ को। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ दोस्तों, अगर आप इसको यूज़ करेंगे और आपको कुछ भी प्रॉब्लम है तो उससे तो आपको बहुत जल्दी रिकवर हो जाएंगे। अगर आपको नहीं भी तो अपने डाइट में इसको ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि एक हेल्दी और बैलेंस डाइट के लिए आपको ये सब चीज़ों का यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। और आज जो मैंने आपको ये नुस्खा बताया ये आपको हर कोई नहीं बताएगा। ये दोनों चीज़ों को आपको ज़रूर साथ में कंज्यूम करना है और आप इसका खुद असर देखेंगे कि कितना इफेक्टिव और कितना आपकी बॉडी को कितना हील कर रहा है तेज़ी से और आपको कितनी एनर्जी प्रदान कर रहा है, कितनी कितनी ताकत दे रहा है आपको। तो दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली से ज़रूर शेयर करें, क्योंकि आप सब अपने फ्रेंड फैमिली से शेयर करेंगे तो उनके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। जिनको नहीं पता इस चीज़ के बारे में वो इससे फ़ायदा उठा के आगे भी शेयर करेंगे, आपके साथ साथ उनका भी फ़ायदा होगा और जो जिनसे शेयर करेंगे उनका भी फ़ायदा होगा। तो गाइज़ मैं मैं वीडियो इसलिए बनाता हूँ ताकि आपका भी फ़ायदा हो और आपके फैमिली फ्रेंड्स और दूसरों का भी फ़ायदा हो सके। तो दोस्तों इस चीज़ को ज़रूर यूज़ करें। और ये आप सब जानते हैं ये नेचुरल चीज़ें घर में पा, पा मिल जाती है आराम से, आपको कोई ज़्यादा मार्केट में जाके कोई झमेला करने की ज़रूरत नहीं। तो आप इसको घर में आराम से लाएं, ये दोनों चीज़ों को ज़रूर खाएं। और अगर आपको खाना है तो उसको आराम से खाएं, अगर थोड़ा थोड़ा भी खाना है आप थोड़ा थोड़ा भी खा सकते हैं, इसका कोई ऐसा साइड इफेक्ट नहीं है। हमारे एक मैं आपको उसका बेस्ट टाइमिंग खाने का बता दूं, आपको अगर खाना है तो सबसे पहले आप इसको मॉर्निंग में ही खाएं, अर्ली मॉर्निंग खाएं, जब हम ब्रेकफास्ट करते हैं या जो भी टाइम पे आप खाते हैं, अर्ली मॉर्निंग सुबह में ही खाएं, इवनिंग में ना खाएं, क्योंकि इवनिंग में से आपको एक दो चीज़ों का प्रॉब्लम हो जा सकता है, जैसे गैस बनने लगती है या इसके अलावा आपका पेट फूलने लग सकता हो, पेट फूल सकता है, ऐसी दो तीन प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो दोस्तों बेस्ट टाइम आप सुबह में खाएं और इसके अलावा आपको शाम को मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ शाम को इसको कंज्यूम ना करें। तो दोस्तों इस वीडियो को आगे तक शेयर करें और अगर वीडियो पसंद आए तो आप लाइक ज़रूर करके जाएं और कमेंट भी ज़रूर करें ताकि दूसरों को भी पता चल सके कि आपके कमेंट से ये ये इन्फॉर्मेशन कितनी इफेक्टिव हुई है आपके लिए और दूसरों के लिए भी। Thank you.